कोई शक्स अगर पर्देश में जाये और पर्देश हमारा फिरे आपिए विस्यार सरिनमा देखे वहां की रंग रंगियों में अपने जिल्ले काम और दिन बुझाया करे और कोई दोस उसका पूछे कि तुम पर्देश किस मकसद से आये हो पर्देश में आने का तुम्हारा क क्या मकसद है तो कहें मकसद तो हमको नहीं मालिक हमको तीन साल का विज़ा मिला है तीन साल हमें यहां आयश करना है जो अच्छी चीज लगेगे हम उसे यूज करेंगे यूज हम बे मकसद जिन्दगी नियुक्त बिला रहेंगे जो आपनी तवियत और नक्स के खुनाम रहेंगे जो चुछ को अच्छी मालिक हो जोगी या जिस चीज़ को हमारे देशाएगा वैसी हम सुरत कर लेंगे और वैसी हम सीरत अख्यार कर लेंगे हमारा कोई मकसद नहीं है हम बे मकसद आए तो उसका दोस उसको क्या कहेगा कि बे मकसद तो जानवर भी कोई हरकत नहीं करता अगर जानवर दर्या की तरफ जा रहा है तो उसका मकसद पानी पीना है अगर जानवर घास की तरफ जा रहा है तो उसका मकसद पेट भरना है उस घास से अगर वो भागा जा रहा है तेजी से तो उसका मकसद यह है कि कोई डंडा तीछे लगा रहा है बताईए तो इंसान होकर कैसे बे मकसद परदेश में यहां आ सकता है हम लोग अपने असली वतन जन्नत से यहां उतारे गए कि जिसके माँ फिर वही जाना हूँ लिएजा एक जाना भी है और इसका मकसद जिन्दगी का हर सांस, जिन्दगी का हर रुख, यहां का चलना भिरना, यहां के तमाम हरकत सोख्णून, एक एक सांस जिन्दगी की मकसद के अंदर ऊधे। उसकी डूबी हुए हुनी चाईए. अगर कोई श्रस दोड़ा जा रहा है तुछे आप क्यों दोड़ रहे हैं? कहता है कोई मकसद नहीं है कोई होटल की तरफ भागा जा रहा है क्यों जा रहे हो कोई मकसद नहीं है पानी की कूलर की तरफ दोड़ रहा है कोई मकसद नहीं है शादी शादी कर रहा है, कोई समख्सद क्या है? कुछ नहीं, कोई मकस्द नहीं ऐसे ही एक इनसान है, वह भी है, एक हम्भी हैं ऐसे ही सादी कर रहे है तो जिस रख के खरकत, खरकात और सुकून बेमकसद हूँगे उसको क्या कहा रेंगे आप ये आउट आफ माइन है यानि आहमकुल लजी ला आकल फी है अरवी जबान में आउट आफ माइन का तर्जमा अरवी जबान में क्या है आहमकुल लजी ला आकल फी वो बेवकूफ जिसके अखल रिमाग में आतुर नहो उसी को अंग्रेजी में आउट आफ माइन्ड करती है इस दालिव को खबर ही नहीं है कि हमारा एक बिन रिमाइन भी होगा यहां से जाना भी है जहां से आना है इसलिए दोस्तो जब तक मकसद सामने नहो जिसलिए अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा है तो बिगएर मकसद जो जी रहा है उसके जीने का कोई करीना सही नहीं होगा पागलों गी तरह जीएगा विशियार में मज़ाया विशियार देख लेगा मुई बन रही हो वहां मुई बन वालेगा नंगी फिल्म देखेगा वहां उसमें लग जाएगा जब दिल जाहेगा गालों के बालों को दाड़ी मुणा कर सफाचट कर देगा औरत बन जाएगा कोई नशा की बात कहेगा बहुत मज़ा तो चरस भी पीलेगा कोई कहेगा फला औरत जानिया है वहां दी पहुंच जाएगा जिन्दगी का उसका कोई मकसद ही नहीं है जानवर से लिए बत्तर है इसलिए पहले मकसद तरह कीजिए कि आप लोग कुछ लिए आए है ये मकसद किसे पूछेंगा आप अमरीका से लंडन से जापन जर्मन से पूछेंगे या जिसने हमें भैजा है उससे पूछेंगे एए लाँ आपने हमें किसली बैजा दुन्या में आल्ला ताला वयान फर्मा रहे है कि हमने तुमको क्यों जिन्दगी देकर बैजा हमने इसली बैजा कि तुम्हारा हर कदम मेरी बastianगी में डूबी हूई हो तुम्हारे हर कदम की हरकत मेरी बंदगी के दाइरे के अंदर गिippTार हो तुम मेरी महबद के गिippTार रहो और ये न पुछना की कै veterans नमात पहनी है कितने दिन रोजा रखना है कितनी दिन विसी आर से बचाना है कितनी जिर गुना से बचना है, दिन मत उचना, वागुत रर्ब का हतायाती अकल यकिन, इकनी दिन तक अदाय बंदगी करते रहो, जिग तक मौत ना जाये, फाबंद मे महभत कभी आजाद नहीं है, ख़जाद अधुन हसन रहमत अला ले का शेयर, पाबंद मे महभत कभी है इस गयत के दिल कोई नियाद नहीं है जब तक गिना है उनका बंकर गिना है मरना है तो उनकी जाथ पर कल्मा पर कर मरना है जब पैदा हुओे तो अजान गान Осрах कानमे दी गई है का कि मुशत हैat का इनो इस बच्चे के कान में पड़ जाए कि अल्ला के बन के आ रहे हो अल्ला के बन के रहना अल्ला ही में भेजाए और एकामत भी कह देना एक कान में ताकि मालू हो कि अजान एकामत हो चुकी है और जनाजा बाकी है बस क्योंकि जनाज़े में अजान एकामत नहीं होती, जो बच्पन में पैदा होते वक्त अजान दे दी गई, एकामत दी गई, वही अजान एकामत जनाज़े के लिए काफी है, अब जनाज़ा बेगे अजान एकामत तो जिस तरह अजान एकामत में और नमाज में ज्यादा फासल किसी वकamente हम तुम को बुला सकते हैं हम बच्पन में तुम्हें बुला सकते हैं जमानी बुला सकते हैं अदहर बुला सकते हैं कि में इन्तजार कर रहे हुँ है यहादा मक्सद एहाया समझ लो कि हमें नेक अमल करना है और गुणाहों के तकाज़े पर सबर और गम उताना है लेकिन गुणा नहीं करना है अब कोई पूचे कि अल्ला ने नेक अमल का तो बात सम्झ आधी नमाज पसलेता हूं रुज़ा रख लेता हूँ फजव उम्रा कर लेता हूँ मगर गुना का तकाज़ा शदीद होता है फिर उसको हुकम है देखो तकाज़ा बरदाश कर लेना लेकिन गुना नद करना गुना के छोड़ने का गम उठाना गुना के तकाज़े पर अमल ना करने का गम उठाना यही हमारी दोस्ती की बुनियाद है और यही हमारी दोस्ती का अब्तिका है और बका है और इसी दोस्ती के बरकत से हम तुम्हारे सारी जिन्दगी साथ रहेंगे और तुम्हें खबर में भी साथ देंगे और मेदान प्यामत पर अपने रहमत के साहे में रखेंगे और तुम्हें जन्नत में भी अपना दीदार मस्जिब करेंगे लेकिन अगर तुमने हमको नाराज करके गुनाहों से हराम लज़बत हासिल की मुझको नाखुश करके अपनी तबियत के मुताजब जीना अप्यार किया और अपनी तबियत और नफस के गुलामी में तुमने अपने जिन्दगी गुजारी और अपनी हराम खुश्यों से मस्त रहे और मुझको नाखुश करते रहे तो याद रखो तुम जिन्दगी में दुन्या में भी हम तुमको खुश नहीं रहने देंगे जो लोग मुझको नाखुश करके खुश रहते हैं हम इनकी खुशी पर बेश्वार लानत बरताते हैं इनकी जिन्दगी को तल्ख कर देते हैं यहां तक की सुनो की जो शफ दालिम गुना करके वी-शी आर देखकर टेली वेजन देखकर आउर्टों को देखकर दाली मुना कर जो जालिम अपना दिल खुश कर रहा है और आरे जिकरी देखो तुम मेरी याद से दूर जा रहा है हो सूरत मेरे नबी के खिलाब बना रहे हो अंग्रेजों, हिसाईों, यहोगियों की शकल बना रहे हो और गंदे गंदे तकाजिक ख्यालात विशियार गंदी फिल्मे देख रहे हो गाने सुन रहे हो याद रखो तुम्हारी नाफर्मानी का नुक्त अगाज मेरे आजाब का नुक्त अगाज होता है उड़र तुम मेरी नाफर्मानी गी तरफ एक ख़दम बढ़े इदर मेरा अजाब एक ख़दम बढ़ा और स्वाई तापीदिया है हम तुम्हारी जिंदगी को तल्ख कर देंगे तुम्हारा नुक्त अराज तुम्हादा नुक्ते ना फर्मानी मेरे अजाद का नुक्ते आगाद होगा जरा भी फ़स्थ नहीं होगा इस कीम गुना तो करना दूर है इरादा गुना करके चलो उसी वक्त से तुम्हारे दिल पर मैं अजाद नादित करूँगा उसी वक्त से तुम्हारा दिल धरतमे लगेगा उसी वक्त से तुम्हारे दिन में परिशारी शुब हो जाएगा मेरा मरकज तुम्हारी जान है मैं तुम्हारी जाने जान हूँ तुम्हारी जान मैंने पैदा की है मुझे को नाराज करके ना तुम खुश रह सकते हो ना तुम्हारा दिल खुश रह सकता है ना तुम्हारी जान खुश रह सकती है माशाओला अब बताता हूँ एक सबस्क इरादा करता है आज सेनुमा देखेंगे VCR देखेंगे किसी औरत का तमाशा के लिफ्टन पर जाकर देखेंगे हसीनों की हुस्न की दुनिया देखेंगे या किसी और गुनाह की इस्थीम बना रहा है उसी वक्त से उसके दिल पर अज़ाब क्यों आता है या गुनाह करने के बाद दिल क्यों परिशान होता है सारे गुनेगारों से पूछ दो व अल्ला हो खत्म खाकर कहता हूँ दुनिया में कोई गुनेगार चैन से नहीं है उफ कितना है तारीक गुनेगार का आलम अन्वार से मामूर है अबरार का आलम क्या होगा फिर ये दिल पराजार क्यों शुरू होता है जब कोई गुना करता है तो उसके दिल में परिशानी क्यों आती है दिल की दुनिया अभेरी क्यों हो जाती है बेचैन क्यों हो जाता है कान को क्यों नहीं कान की कुवते शुनवाई क्यों नहीं मतासिर होती आख की कुवते दीदनी क्यों नहीं मतासिर होती कानों की खुवते शुनीदनी क्यों नहीं मतासिर होती जबान की खुवते गुफतनी क्यों नहीं मतासिर होती हाथ की खुवते गुफतनी क्यों नहीं क्यों मतासिर होती सबसे पहले दिल पर अजाद क्यों आता है कि जिसम का बाशा दिल है और अजाद देने वाल बादशा को गरिफतार करता है बादशा कभी थाने में जाकर चौकीदार और कानिश्टीबिल को उसको गरिफतार नहीं करना उसको अपनी तोहीन वाले होती है कि मैं बादशा होकर एक मुल्क पर हमला कर रहा हूं और वहां के फुलिस को सिपाही को थानेदार को बनकर है जब वो निम्सान नाराज होता है तो जिस्म के बादशा है जिस्म के अंदर कौन बादशा है दिल बादशा है लएधा हर वह थनेगार इनसां के सीने में जो दिल है उस दिल की बाज़शाहत पर उसका अल्ला का अज़ा बरतना शुरू होता है और दिल की बेचेनी और परिशानी शुरू हो जाती है जिन्दगी उसकी तल्ख हो जाती है मौलाणा थारी रहमतुला ले समाते है कि जितने दुन्या में रूमांटिक और इस्तमजाजी और हसीनों के चक्कर में है इनकी दोजखी जिन्दगी है ला यमूत फिहा वला यह्या दोजख के अदाब के अल्ला ताला उसकी बयान करते है कि दोजख में ना जिन्दगी मिलेगी ना मौत हर दुनिह गार की जिन्दगी का यही हासल है ना वो जिन्दगी मौत के दर्मियान कश्मकस में परिशान रहता है चेहरे पर उसकी परिशानी के आसार होते है और लावालों का चेहरा देख लो तक्वा की बरकस उनके चेहरे पर क्या तमानायत होती है और उनकी सोहबत में जाकर परिशानों को चैन मिल जाता है तो खुद उनके दिल के चैन के आलब का क्या चैन हुआ आप तदर्बा कर लो किसी अल्लह वाले के पास थोड़ी देश जाकर बैठ लो सर में दर्ब, परिशानी, इंतहाई खुदकुशी तक के इरादे हो मगर किसी अल्लह वाले के पास जाकर बैठ लो उसी वक्त आपको नीद वारी होने लगी दिल में चैन आ जाएगा जैसे गरम डोतल फिरिज में रख लो अल्लह वाले फिरिज हैं सुकून चैन के डी फिरेजर हैं चलता हुआ, तड़ता हुआ दिल पेश करो उसी वक्त सुकून और नीदानी चुछ हो जाएगा तो इनके चैन का क्या आलम होगा जिनकी सोहबतों से चैन मिलता है जिनके पाख वैटने से चैन मिलता है खुद इनके चैन के आलम का क्या आलम होगा आज मिलिया अल्लह ताला में एक इलम अजी मता फरमाया कि देखो दुनिया को अल्लह दुनिया का गोला 24,000 मिल का है इसमें समंदर भी है, पहाड भी है और नीचे सेपोर्टिंग कोई थुनिया कोई पिलर कोई खंबा नहीं है चो इतना बड़ा दूला इतने पहाड़ों को मिना के कितने पहाड़ हैं कश्मीर में कितने पहाड़ हैं सारे पथखत करोड़ो अरबो खरबो तन पहाड, समंदर, सद़ को वदं लेकिन अल्लह ने बिगए थुनी कंबा खायम किया हुआ है और अपने को फर्ज कर लो कि हम जरा बाहर फजा में एक तख़त अल्लह ने दे दिया वहानमाद पुड़ा है और सामने पूरा 24,000 का आलम नजर आ रहा है तो किस अजमत के साथ सद्दा करोगे किस दर्द से तुम्हें लाओ के नाम में मज़ाएगा कि वारे मेरे लाओ क्या शान है कि इतना वावजन 24,000 मिल की काकुरा और गोला दुनिया का बिर तुनिया का बिर तुनिया का खड़ा है जब की चांद का मुझूद जिसके जर्ये से है वो यहां मदीने बाद में हराम फर्मा है चांद और सूरज आस्मान जमीन खुदा ना पैदा करता अगर सरुल आलम से लावजन को ना पैदा करता लौला का लमा खलकतु स्वावात वलर्दीन अगर आपको ना पैदा करता तो जमीन आस्मान सूरज चांद ना होते तो जिनके सद्के में चांद मिला मुझ्तरी को चार जोहल को छे उसके सद्के में जहां इस आलम के अंदर खुद सर्वल आलम से आराम फरमाए मदीने पाक में इस दुनिया को एक चांद यू Allah है लिया जिनके सद्के में सारे चांद और सूरज आ जवाब सुनिये जवाब ये है कि अपने प्यारे नबी स्वलेव की सुन्तों की एतिवा के लिए हमको दुन्या पहिदा की कि मेरे नबी के तरीके पर चल कर ये सब मेरे वली अल्दा हो दोस्त हो जाए और जन्नत पहुँच जाए तो रमजान शरीफ के लिए इनको एक चाहिए था क्योंकि रमजान में रोजा रखना हुदूर का फर्मान है अल्लह ताला का फर्मान है और चाहन देखना भी सुन्त है तो छे चाहन की तलाश में कितनी छक्के छुटते चाहन की तलाश करने में कितनी चौकणी मारनी पढ़ती एक चाहन दिया लह लेकि एक चाहन देखो जब नज़र आजा रमजान के रोजे रहर चुए य। इस दुंकि इस दुन्या के शरीयत है मुष्टरी जोहर पर शरीयत नहीं है चांद के उपर कोई शरीयत नहीं है कोई इंसान नहीं है महा अक्षिजन भी नहीं है जहां जिन्दा रखना था हम तो वहीं अल्ला ताला ने अक्षिजन भी आता फरमाया तो ये दुनिया का जो गोला है اللہ نے علم عظیم عطا فرمایا कि जिस गोले बर जिस दाइरे में हम है और जोहर मुष्टरी सूर्ज चांड जितने सयारे सितारे हैं सब बड़े बड़े गोले हैं और जमीन से कई गुना बड़े हैं लेकिन जिसके लिए जमा पूरी काइनात अल्ला ने पैदा की सूर्ज चांड पैदा किया आस्मान जमीन उसका सबब हुदूर्स लास सलम की जात गिरामी है वो जात गिरामी इस दुनिया के 24,000 गोले के अंदर मदीन पाक के अंदर आराम फरमा है तो ये आलम जो हमारा दुनिया है 24,000 मिल की दुनिया जो है ये दुनिया का जो आलम है ये वो आलम है जिस पर हम लोग हैं बैटे हुए ये वो आलम है कि सबब आलम का हामिल है इस आलम में सबब आलम पैदा आराम फरमा है मदीन पाक में जिनके लिए दुनिया पैदा हुई जिनके लिए सुर्य औचान पökड़ा हुए जिनके लिए आस्मान और जमिन पएदा हुई सारे काइनात का सबब और सारे आलम пять क Sबब इस आलम अंदर है। इस आलम में जो हमारा आलम है ये ये दुनिया जिसका नाम है। तो कयमाद ओहा जिस आलम में हम लोग जी रहे हैं, ये वो आलम है, ये concept time आलम है, इस स्थे आलम आलम आराम फिर्मा कि करें है, मदीन अार या अधिया पाओ द मेंन अधिया है। अधिया लो biggest इस दमीन को किया शुर्फ हासिल है, जिसमें सर्रुल आलम पिर्म आराम फर्मा रहे हैं, इस जमीन पर क्यों ना आसमान रश्ट करें, फलक जैसे चुमे जमीने मदीना, फलक जैसे चुमे जमीने मदीना, आसमान जैसे जमीने मदीना को चुम रहा है, और अल्लाह वाले जूम रहें, आसमान तो चुमता है खाली, और अल्लाह वाले जूमते है عشقِ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور سنت پر مرتے ہیں مجال ہے अपने गाल से दाड़ी अटा दे क्योंकि जानते है मेरे पेगंबर हमारे रसुल صلی اللہ علیہ وسلم ने बुखारी शरीफ में हुकम दिया हुकम दिया वाफु लुहा दाड़ीयों को बढ़ो मोचों को कटाओ क्या हुकम नगुřप पर असुरा पना पेगंबर के हुकम पर वो उमप जो असुरा पहलती है जरा आसे दिल पर हाथ रको कि क्या कर रहे हो तुम्हे गाल तुम्हारे असी औरेभे चानगे काव्र के अंदब रुमांटिक वालों को याल नसीम नहीं लेला और मजनू को नसीम नहीं समोसे पापड बिरियानी खाने वालों को नसीम नहीं सारे आलम को तुम्हारी निगाओं से अल्ला हिरा देगा जो तुम्हारे दिल के आलम को अपनी फर्माबरदारी के सब्के में देगा किस द्रड से आपको अर्ज कर रहा हूं कि अल्लाव बन कर रहो इंशालला सारे सलातील के सच्ट ताज आपको अपने सामे निलाम होते नज़र आएंगे अल्लाव बन कर देखो इंशालला आपकी निगाहों में सारे दुनिया की मजनू और लैला सब बेकार नज़र आएंगे मुर्दालाशे लज़र आएंगे सारी दुनिया के पुलाव बिर्यानी शामी कबाब आपकी निगाहों से किर जाएंगे अल्ला जब कहोगे तो यू समझोगे कि सारे आलम का एक कैशूल आ रहा है मेरे कल्ब मे नगाहे अक्रबा बदली मिज़ाजे दोस्ता बदला और नाफरमानी की दुनिया क्या है नाफरमानी नगाहे अक्रबा बदली मिज़ाजे दोस्ता बदला नजरेकूं की क्या बदली की खुछ सारा जहां बदला अल्लाव वालों की जमीन आस्मान आ रहा है अल्लह वालूं के लमहे आयात हो रहे हैं अल्लह वालूं के अल्ठास हो रहे हर वक्त उनको खुशाजीπ आलम है वह गुनेगारों के हर वक्त आत्मान उजब मौन गुने जाने हो रहे वर को आप de प्रिब चेंद नें से खाली है अज दुम्या की मिंद हराम है विलियम फाइव का इजाद भी नहीं था पहले जैसे जैसे रुमांचिक और बड़नाच गाने जिस रसूल पैगंबर स.A.W. ने जब आउर्तों को देखना हराम फरमाया हसीन लड़कों को देखना हराम फरमाया और बेपरदा आउर्तों को फिरना हराम फरमाया टेली वेजन घरगार में पहुँच गया जब कि मेरे शेख शाह अबराव रहत साथ डाउंज बरकातों को फरमाते है टेली वेजन सापों का पिटारा है एक साप से छूटोगे दूसरा साप काटेगा अवलाद जानी बदकार गुंडा हो जाएगी तुम्हें चूते रशित करेगी जब उट्डे हो जाओगे ऐ माबाब सुन लो अभी से हुश्यार हो जाओ लड़कों को अल्ला हो वाला नेक बनाओ फिर बुड़ापी में मज़े खाओ जवानी में बीज लड़कों को बीज बोर नेकी का फिर जवानी में बुड़ापे में फल्खाओ वही बच्चे अल्ला हो वाले तुम्हारे पैर दबाएंगे सर में तेल लगाएंगे वन्ना तुम हाय हाय करते रहोगे दर्द सर से और लड़के तुम्हारे सैनुमा देखने गए होंगे बेगम को लेकर बहु वे काम नहीं आएगी बहु क्या मालू होगी हुँ बहु क्या मालू होगी फर कटाए हुए बाल कटाए हुए वो हर वकर टेली वेज़न और नंगी फिलमें और अपने सोहर को माबाप के खिलाफ भरकाती रही है इसलिए शोहरों पर फर्द है कि अपनी बीबियों को विनेग बनाओ अपनी बीबियों को यहाँ लाओ आओ अऒरतों का मौज़म टैरस में इन्तिदाम है क्योंकि अगर बीबी ना लाइक रही तो शोहर कहां तक लाइक रहेगा अक्बर सायर कहता है इलहाबादी कि मैं बिर्चिश के फौज से नहीं ड़ता हूँ लेकिन आउरत की नौज इसे ड़ल जाता हूँ दरता नहीं है अकबर बिर्टिश की फौज से लेकिन दरे है आह वो भीवी की नौज से नौज ऐसा मुला मिला हमको सेनुमा देखने नहीं देता टेली वेजन देखने नहीं देता मुई बनवाने नहीं देता जब देखो जब सादी बिया में जाने नहीं देता जहां बेपर्दगी आम होती है अक्बर शायर कहता है आज ये पर्दा दरी का ये नतीजा निकला जिसको समझेते कि बेटा है बतीजा निकला देखलो सादी सारी दुनिया में चैन नहीं है मैं कहता हूँ वल्ला बड़ा गुना तो छोड़ो अगर सोटा गुना भी हो जाए तो भी लिए ल्गा ताला की जरा सी नाराज़ी भी हमारे दिल की दुनिया को तबाह कर देए इसनी कि ल्ला ताला फर्माते है मेरा थोड़ा खुश हो जाना सारे आलम की नियमतों से आला और अकबर है रिजवान में अल्ला है अकबर रिजवान में तन्वीन तकलीम के लिए और मिन तमीजिया है कि अल्ला तुमसे जरा भी खुश हो जाए तो सारी काइनात की नियमतों से अफ़दल शीद पा गए तो जिसकी अज़ात खिरान अजिम उश्छान ऐसी हो कि जिनका थोड़ा खुश होना सारे आलम आसमान जमीन और सारे नियमतों से यहां तक की जननत की नियमतों से भी अफ़दल है मालिक का थोड़ा खुश हो जाना तो बताओ जो मालिक को खुश कर रहा है वो जननत से अफदल नियमत दुनिया बे पा रहा है इसी दुनिया नहीं और जो ला अल्ला ताला को नाराज करके गुनाहों में मुब्तला है किसी दर्जे में सही छोटा या बड़ा क्या होगा उसका अल्ला ताला की नजर इनायत उससे हड़ जाएगी उसका दिल बैयाबा हो जाएगा जिस तरफ को रुकिया तुम्हें गुलिस्ता हो गया अक्तर कशे भी हर नेकी से मालिक की निगाह हिनायत पड़ती ही मेरा बंदा मुझको खुश करने की कोशिश कर रहा है यहां तक की गुनाह से बचने का जब गम ठाता है उस वादिया अल्ला ताला खुश होते है बंदे का दिल तो गमबीन है क्या यह शरीयत हमको गुनाहों का हराम अजाल नहीं लेने दे रही है लेकिन इसकी परिशानी और इसके गम पर अल्ला ताला हस रहे हैं, मुझक रहे हैं खुश हो रहे हैं, खुश हो रहे हैं कि वारे मेरे बंदे अपने दिल पर गम जेल रहे हैं मगर में खुश कर रहें ऐसे दिल पर कितनी रहमते नाजिन होती है जो अल्ला को खुश कर दे और अपने दिल को गमगीन कर ले हसरत और जखमे जखमे हसरत खा ले दिल से कह दे नदेखेंगे नदेखेंगे इन्हें हर्गिस नदेखेंगे कि जिनको देखने से रब मिरा नाराज होता है क्या आई अल्ला रहु रह्मिन नहीं है क्या वह हमारे गम की कोई गीमत नहीं लगाएगा सारी दुन्या तो सिन्वा विसियार और अल्ला वाले नजर बचा बचा के हर वकद दिल पर गम उठाएगे क्या खुद आई ताला अस्पानवाला ऐसा बेरह्म है कि हमारे गमों पर उनको रह्म नहीं आएगा बना कहता हूँ जरा उनके रास्ते में एक जर्वा गम उठागे देखो हक ताला अपनी रह्मत की बारिश कर देगा और इन हसीनों के चक्कर में जो उठी पड़ रहे हो बीवी मुस्तना है बीवी अल्ला ताला ने दी उससे प्यार करो उसकी महबब करो यह मैं और और उर्तों के लिए कहता हूँ जो सब्कों बखिर रही है जिनके चक्कर में आज लोग अपनी बीवीों कहा ख़दा नहीं करके बाहर वाली को देखकर इसलिए कहता हूँ कि जिन लोगों ने हसीनों को देखकर एक जर्रा हराम खुशी दरामत की मैं वल्ला करता हूँ कि उनके दिल की बेचैनी के आलम को मैं नहीं कह सकता जिस से मालक की नजर फिर जाये नगाः फुरवा बदली मिर्ज़ दोस्ता बदला नजर कुमत की क्या बदली की कुछ सारा जहाँ बदला अगर इसके दिल को हयात मिल गए होती कभी मुर्दा पर एकि ये लाक मौत मुर्शे मुर्दा क्या जाने की मौत क्या चीज़ है और जिनके गुनाहों से दिल मुर्दे हो चुकी है उनको गुनाहों का आफर नहीं जादा होता अल्लावाले बनो, अल्लावाला करो जरा रोशनी में रहो, फिर अंदेरा बिजली फ्यूज हो तब पता चलेगा, जिस जालें के घर में पहले ही से बिजली नहीं है उसके घर में बिजली फेल हो जाए, महले में तो उसे कोई गम नहीं होता तो जिनको अल्लावाला की महबब, अल्लावाला की अबादत का और उनकी जान नालायक और मनहूस और लानती जानों को जिनको अल्ला तौला के खुर्ब की लग्दत नसी भी नहीं हुई वो जालिम जान, वो बन्हूस उलामती जान, क्या जाने की जाने जान, पर फिदा होने से क्या मिलता है मुर्दे को एक लाख टूता लगा दो, अभी इसको लिए रहो लाए तक्रիर के खालत में मत दो, यह रहो बहुत अफसूस की बात है कि तक्रीर के खालत में पर्चा दिया जाता है सारे मज़related को इधर उधर कर दिया आतो मग किसी के वकालत खक्तिया दो अगर किसी को पर्चा दो वहीं उसको पर्चा दो, अभी नहीं तो ये मैं आज़ कर रहा हूं कि अगर मकसद जिन्दगी समढ़ लो कि अल्ला ताला ने हमें अपनी दोस्ती के लिए भेजा है कि तुम जाओ दुन्या में तुमको दो तार देता हूं तुम्हारे दिल में अपनी नूर और अपनी महबबत का आस्ताफ पैदा करना चाहता हूं मगर रोशनी दो तार से होती है माइनिस पलस साइंस दानों से पूछ लो अगर कोई कह साब पलस का तार लगा दीजिए माइनस अच्छा नहीं लगता यानि क्या मतलब नेकी का हुकम दे दीजिए गुणा से बचने का हुकम उठा लीजिए कोई अल्ला से कहे कि नेकी करने का तो हुकम दीजिए नमाज वज़ा करूंगा मगर और तो को देखने से मना ना कीजिए माइनस तार से हम वो मनाजबत नहीं है तो इसके दिन में रोशनी आएगी दुनिया में या दाड़ी मुणाने वाला भी किसी औरत को देखता है किसी की बेटी बेहन को तो वो लड़की आपस में कहती है देखो इस ख़बीश को कैसा देख रहा है और अगर दाड़ी वाला है तो और जादा कि देखो दाड़ी रखकर मुझे देख रहा है बलाओ किसी गुना से किसी को इज़त मिली किसी हसीन लड़के को कोई देख रहा है वो हसीन लड़का दिन में कहता है शैतान की तरह मुझे देख रहा है वल्लाँ सफंखा कर कहता हूँ कि खुदाय ताला के नाफरबाने ने एक दर्रा इज़त नहीं है और चैन भी नहीं जिस हराम लड़के लिए बारे बारे पागल कुटे की तरह फिर रहे हो इस हराम लड़क का मज़ा तीन चार मिनत है चलने मिनत के बाद फिर देखो दूपर लानती मूझ के साथ और फिर खाना पीना सब हराम लगेगा उसे चैन भी मिलेगा जिसका गुना के मज़े की मिशाल हद्रत मौना अश्रफ लिए साथ भानवी रह्मतुलाला इंजी कैसी मिशाल भी जैसे खारिश का मज़ा ख़दलाने के वक्त में मज़ा आता एक नहीं लेकिन जब ख़दलाने का मज़ा आता है तो क्या कहता है मेरी शादी हो रही है वलीमा की देख तड़ी हुई है शामियाना लगा है और जब ख़दलाते ख़दलाते खुन निकलने लगा जलन आ गई तब कहता है बीदी मर गई शामियाना उजड़ गया लेकिन वलीमा की आदियों से उड़ गई और फ़रन डाक्टर कहा जाता है मरे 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 मर गई अल्ला को छोड़ोगे तो मरोगे नहीं जो जिन्दगी के पैदा करने वाले को नाराज करता है वो जिन्दगी से महरूम नहीं होगा और जो जिन्दगी जिन्दगी देने वाले पर फिदा होगी उसकी जिन्दगी पर क्या देशमार जिन्दगी नहीं बरसेगी अरे आकल से सुचो इसको एतने बड़े मालिक को खुश करने से क्या वाल्ला आपको खुश नहीं करेगा शेतान डराता है कि तुमको ने गुना छोड़ दो के तो तुम्हारी जिन्दगी कैसी बेमज़ा हो जाएगी जो सारे आलम को मज़ा देता है जो जन्नत का मज़ा पैदा करता है उसके नाम लेने से बेमज़ा हो जाओगी अरे उनको छोड़ने से ले मज़ा हो जाओ जिसको कहों मैं कसम उसके खुरान श्रीव रखकर पूछनू जो नज़र इदोजर मार रहे हैं उन पर खुरान श्रीव रखकर पूछनू कि तुमको बदमज़ी से कुछ मज़ा हरा है कहेगा एक मिनट का तो मज़ाता है मगर दिल जलता रहता है तलबता रहता है अपनी बीवी पर सबर कनाथ करो और बीवी को भी यहां लाओ उसको भी अल्लावाली बनाओ ताकि वो भी बुना छोड़े शोहर तो जन्नतिका रास्ता इस्प्यार करें बीवी हरुका टीवी देखे उस घर में सिकून रहेगा उसका तरीका यही को उसको भी आहां लाओ खुशिश करो उसको प्यारों महबब से समझाओ कि एक पिन मरना भी है ऐए बेगम अगर बेगम होना है दुन्या से आखरत के गम से ऐए मेरी बेगम अगर बेगम होना है तो चलो चलो अल्ला की महबद की बाते सुए इंशालला अल्ला की जात काफी है अल्ला का पुरान पाक में अलान है कि अगर तमाम गुना तुम से छूट गाएं और सारी दुन्या तुम से नज़र फैद ले मेरी जात तुमारे लिए काफी है क्या अल्ला की अपने बंदे के लिए काफी नहीं है कितने ऐसे हैं जो चीते जी अपकी बीवी से महरूं होगे बीवी भी जिन्दा है मगर उसकी नालायती से वो महरूं है आप बिल्कुल नगहवराओ अल्ला के नाम मे वो लिख लिए लेकर अनकु याद करो ल्लाव के नाम में वो लज्दत है यद्या ना के यालं नो न कोगा तो पिर क्या करोगे जोहलमुशवी और मृद्थनय में आहएगा यह बंदे इतसा है जहाद पर रहता हो अनासाओ है पर्देश में तक्रीर कर रहा हूं वहां भी अल्ला साथ है एक अल्ला सा पहरा अल्ला है सारे आलम दोनों जहां जहां भी जाओ अल्ला साथ रखो कोई है साथ में ने वाला ऐसा और कबर में जाओ तो भी अल्ला साथ है पता चलिए आप जीना मेई है वके खे-ख़तम होगए या तर्मा रहे हैं का만 वाद आरहे ही आजाओ मेरे पास और नश्यु 001 जिल्ब्र से मुतमिए इन नश्यु 001 धिकर या कहा गई सेनिमा वीसी आज किदर गए वो गाल मूडने वाला अस्थुआ किदर गया बिलट किदर गया गाल चिनने वाला जोस्तों जल्बिकर लो वन्दा मेरी बाद से मानलो ख़तन आला के रुआसा देता हूं और मैं आप से कोई नजनाना पैसा नहीं मानता हूं यह दर करने के लिए और मेरी ना से मानी छोड़ाने के लिए किस दर्दें दर्दु दिन पेश कर रहा है कि आप ताला रहम रहाम नहीं है लेहादा यह बात करता हूं कि अब इतना दिन अभी तक लोहा गरम कर ले तो जल्दी सो सरोता और चाकू बना लो क्योंकि लोहा थंडा भी करता है फिर लोहा थंडा भी नहीं लहादा इस वक्त दिल गरम हो गया अब जल्दी जल्दी चन्द बाते सुनो स्टीरियल नंबर से ताकि जल्दी से सरोता चाकू और जो चूट बन जाए खटा बताओ जो लोहा गरम हो गया इस वक्त मेरी तक्रीब से अल्ला ताला मेरे कि दिल को आपके दिल को गरम कर देए हमों किया क्या घर्ना करना है एक अपने अखलाआ की दुरूशव के लिए मिजे फूम कर पूचा गया कि मैं अपने अखलाआ की तना रतूश्च पूरू है मैं तो इसका जवाब सुनिए मेरे शेख का बताया हुआ शाह अब रालुहास पार दाओं वरकातों बहिश्ति देवर का हिस्था नमबर साथ आज शायद दस पार्स मिन एक तक्रिश देर हो जाए क्योंकि मेरा सफर हो रहा है एक तौर को इंशाला ताला गेर मुल्की ये नहीं बताऊंगा कि किदर जा रहा है अल्ला ताल तीन हफ्से का सफर है तीन हफ्से का सफर है दो मुल्कों में एक मुल्क में दो हफ्सा एक मुल्क में एक हफ्सा इंशाला ताला एक तीस दिन के बाद फिर मुलाकात के लिए दौा करो और मुलाना मज़र साथ किया तक्रियर हो पी रहेगी आपको मैं मशर्वा देता हूँ कि आप मेरे मशर्व को रज़न करें आते रहें उनकी तक्रियर यूसंते रहें इंशालला यहां अने ही से आपके दिल की दुनिया बड़ जाएगी इस खानकाह में मेरी आहें जब रहें, इस खानकाह में मेरे गुदुर्गों की तक्रीदें जब रहें, इस खानकाह में ये जो दर्ब दिल से बयान कर रहा हूँ, मजबित के दर्ब जर्रे में जब हो रहा है, खानकाह में जर्रे जर्रे में जब है इंशाल्ला, आप आकर यह नबी सलसुन का पूरी जिल्दगी उसके अंदर है क्या याद किया 32 जिवर सिसा नमबर चाथ रोजाना पॉर लो 34 सपा नमबर दो तब्लिगी जमाद भी बुराई मत करो क्योंकि हमारे भुद्रगों ने तब्लिगी जमाद की तारीफ की है और इतनी मुखलिस जमाद पूरी दुन्या में कोई जमाद नहीं है यह वी सुन लो इनकी यह ऐची जमाद पार्टी है तब्लिग वालों की कि इस पार्टी के पीछे कोई बार्टी नहीं है बलकि अपनी बार्टी खुसाथ रखते हैं अपना खाना अपना जिस तरफात रखते हैं अपने खर्टी से सारे आलम में दिन पहला रहें लेकिन कोई बात ऐसी हो जाए जैसे माबाप को छोड़कर जाने लगे उनको मसला बताया जाएगा अगर नमाद के लिए कोई मसला बता दे कि सज़दा सोह आजिव हो गया तो क्या ओ नमाद का मुखालिब है या नमाद की तोहिं कर दी लेहाजा तब्लीग वालों को अल्ला के आहकाम बताय जाएगे उलमा से मश्रा करना उनको बताय जाएगा मगर तब्लीगी जमाद की बुराई मत करो नमाद की वए तो केसर से सहो तो शिखा दो की फ़ला वक्त पर निकलना जायज है माबाब बीमार हो तो निकलना जायज नहीं जब की एक ही बेता हो और दुसरे भाई भी नहों जो माबाब को समाब सके बहराल मत उलमा से अपने मुहले को उलमा से पूछो और फिर लहाजा तब्लीरी जमाद को बुरा मत हो यह जमाद बहुत बरकत वाली है सारे आलम में दीन पहला रही है और अफ्तर जहां भी जाता है यही जमाद वाले तब्लीर वाले मेरे पास आते हैं और मेरी तकरियर सुनते हैं चाहे कश्मीर की पहाड़ियां हो चाहे करनादा का एर्ड मंटन हो टोरंटो हो, डुफलो हो, डे टू रायट हो, अचलांटा हो, शिकागो हो और निल्याट हो या साथ अफ्रीका का दर्पन और केट जाओन हो जहां भी जाता हूं जहां भी जाता हूं, यहीं बिचारे तवलीग वाले जुड़ते हैं लहादा तवलीग को बुरा मत को लेकिन उसके हुदूद को अल्लह तालह ने फरमाया कि तवलीग करो, अच्छी बात पहलाओ बुराई से रोको लेकिन लादा खानून करो अल्लमा से पूछो कि हम बीमार हैं मा बीमार है इस वकत तुमारे ले जाना मुनासिब नहीं ते चले जाना वगरा एक मिशाल बता तिया बच्चा पैदा होने वाला है कल किसी की बीवी को बच्चा होने वाला है उसको छोड़कर चले में मत जाओ एक दिन लेटिंग करो ताकि बच्चा सलामती से हो जाए क्या मनुश्किल क्या आपको जरूरत बेशा जाए और वो बीवी आपके रुख जाने से चल्ला लिखाने के बावजूद रुख जाने से दस ओरतों से कहेगी कि तब्लीग वाले बड़े प्यारे हैं तो मेरा जम्या लिखा चुगा था मगर मेरा बच्चा होने वाला था इसलिए तब्लीग में नहीं गया रुख गया तो दस ओरतें और तब्लीग में दस मर्द और तब्लीग में लग जाएंगे अगर आप चले गए तो कहींगी मिया तब्लीगियों से अल्ला हो चाए मुझे कल ललका होने वाला था फिर्मी जालिग चला गया मेरा सोहर मुसको छोड़ कर लेदा तब्लीग को बड़नाम न करो उसके मसाइल उस्ते रहो और माइदीन से दलील पेश करता हूं से इदना एस्मान बीमार है उनके इलाज करो मतीने शरीम में रहो जंग बड़न न लो लेकिन जब जंग बड़न graphics लगई तो उनका भी माले खनेमत लगा जब तक्सीम हुआ माल तो हजद्द सेड़ना उस्मान को भी मिला मालम होया कि वो तब्लीख में जिसको अल्ला का कानून और हुद्ध स्वासलों का फर्मान बीबी की बीमारी या माँ बाप की बीमारी में लगा दे उसको तबलीग में गए हुए बिगह तबलीग ने जवाब मिलेगा अब स्यिवना अस्मान से जादा कोई वलिया ना नहीं आजकर और हुबूर स्वाइब से जादा कोई तबलीग यह नहीं हो सकता कि वो अब एतने बड़े अस्मार होकर अब फर्मा रहे जाओ अपनी बीवी का इलाज करो उसकी देखवार करो तुमारी बीवी बीमार है मदीन शरीफ वापस कर दिया गया उनको इजादत नहीं गिरी इस तबलीग में बादवा इजादत नहीं गिरी मगर वो फर्मान रसूल होगा और अगर नभी के फर्मान को तोड़ कर तबलीग करना है तो मैं ऐसी तबलीग पर एक लाख पोस्ट मील वहां से दूर रहने की खोशिश करूँगा आप बताओ जिस तक लेकिन लेकिन तबलीग में ऐसा नहीं है तबलीग वाले अपने बड़ों से मश्वरा करके चलते हैं उनको इतला मिल जाए यवादे लोग बताते ही नहीं और भाग जाते हैं घर गए तो गिर गए तबलीग के बज़र्गों से पूछो इशालला करी नहीं जाने देगी आपको कि आप अपनी बिमाबाब तो विमार ठोगकर तरे गाए पहले पहले बेताओी मुष्च के लगके तरे आते थे उनको बादे तबलीग के ऐसे लगके थे जो गलत इस्माल करते थे अब तबली अच्छा वित्र से पहले वित्र से पहले दो रखात तहजुद की निमात पढ़ो क्योंकि आज कल तीर मज़े रात को उच्टना चार बज़े रात को हर सब की हिम्मत नहीं होती हम चाहते हैं आप सौफीसद तहजुद गुजार हो जाए हज़र्थ हकी उमत और अल्लामा श और अल्लामा शामी से बड़े फकी नहीं है यहाद आए भी आज इरादा कर लो कि वित्र से पहले दो चार रखात पहलेंगे फिर अगर चार बज़े रात को आँख फुल जाए तो उसमकर भी पहलो कितने मना किया है गोश चपाती खालो एशा के बाद और बिर्यानी खालो मना किसने किया है लेकिन अगर बिर्यानी के लालत में गोश चपाती भी जाए बखली का गोश चपाती खालो वित्र से पहले दो चार रखात पहलो कर्ण से कम दो भी पढ़ो अब वादीन मगर्ब के बाद छे रखात है तो आप तीन फरन मगर्ब पहुंकर दो सुनत मौकदा में राकाछ च्छे रकात वादीन हो जाए क्योंकि हदिस्ताफ रखाग के अलसाथ मैंने अकाबिश से मशुड़ा कर लिया मौकदा की दो रकास उनत मौकदा वादीन में शामिल है तो दो रखास सुनत मौकदा और दो रकात नफिल एको मनसुठा सित्टर रकातिन बादल मक्तुबा जो फरस के बाद 6 रकाद पहले फरस के बाद सुनत भी शामिले तो दो रकाद सुनत मौकदा दो नफिल हो गए इन पहते ही हो फिर दो रकाद इन्ना पुल अल्ला से पहल लो तो 6 रकाद आप की हो जाएगी आप से रादा कर लो जवाबीन भी नहीं चूलेंगे इन्शाला से अब उसके नाद सूध हराम है अल्ला तशाला फर्माते हैं कि जो लोग सूधी कारबार में थोड़ेंगे मेरी तरफ से उनको इलान जब्ध है तो जिससे अल्ला तशाला इलान जब्ध फर्माए उनके हाँ खाना तीना कैसा है, ऐसा नहों कि वो एलान जमी तुमकों मिला पेट में ले ले, लहादा सूधी निजाम और सूधी कारबार के वालों के हाँ, अपना खाना ले जाके खालो, अगर रिश्टेदार अपने घर से खाना ले जाओ, और कैसा भाई, मैं तुम्हारे सा रोएं तो अल्ला ताला बहुत सैसे जोश्ट जिन्होंने नौकरी दलाश की अल्ला ने उनको देदी, और कम संखाज पर राजी हो गए, मसलना दस हजार सूध का पैसा मिलता है, सूधी बेंकारी निजाम से, और वो पांच हजार पर राजी हुए है, और इतने चैंस हैं कि कुछ पूछो मत, लहादा एक करो भी सूध का हराम मिलता हो ठोड़ दो लानत बेदो, सुल्टान बलखी में बलख सोड़ी थी, आपके ये क्या चीज़ है, फिर एलान जंग अल्ला से करोगे तो अल्ला से लग सकेगा कोई, बोलो भाई, और सूध का गुना हज़ूर सर्म कि अधना जुना सूध का अपनी मां के पास जिना करने के बराबर है, लेहादा सूध कारबारों वालों के हाँ, ना दावत खाओ ना उनके साथ शिर्कत करो, अपनी बेटियों को भी उनको मत लो, वहना बेटी भी सूध खाके खराब जाए, शारी ज्या भी नकरो, और मु कि बेंकों में सुधी पैसा है, सुधी एकाउट भी मत खोड़ो, करन पेकाउट खोड़ो और कोई अगर बेंक खोड़ रहा है, तो अल्ला के नाम पर बेंक को लानत भी मत बेंक खोड़ों खोड़ चुके तो तो बेंक, सल्साइब वरक सोड़ी सुधान इबनाहीं इबन करने लगाति के लगाए आखते हैं है कि अलाए ताह पर चौरण पर में हमिने को विवभान कें लिए आखते हैं लृव्भा काहते हैं यह जबानु पर पर वृद्वन जो और कि बु निए नहीं किया और बात Lewis को कहते हैं । और वाजे नाख भी निजान नहीं में आज मुसल्मान पर्थी में हैं यहूडी मानदार हो गए सुनो की दोas century मोलाना की उन्मत फर्माते हैं तरख्टी की दो समय में एक थğ K अधवर बशार हो गया और उप्लावा फजोड जुँँस्वां चनी दुशमन की मार्स जो घो जिसका नाम वरम है सुजन है उसके लिए अस्पताल आइजमिट होते हो वो तरक्की तरक्की हो अगार है बताओ जिसमन दट लाठी मार दे गोश्ट में तरक्की हुई आरी सुगा गोश्ट सुझ गया इतना हो गया सुझ अधार फित बढ़ गया तो इंचे बढ़ गया यह तरक्की आप चाहते हो इस तरक्की को सिहतमन तरक्की हो है जो अल्ला को राजी करके चक्की रोटी बांदो सहादा ने पत्थर बाना पेट पर अपने अल्ला को नाराज नहीं किया आज हम माशाआलला सब गोश्ट रोटी खा रहा है शरी पर्दे का हित्माम करो अपने भाईयों से अपनी बीवी को पर्दा कराओ शरी पर्दा समझ लो मामुदा चताजाद खालाजाद भूबीदा खालू जब भालू है इनसे भी पर्दा कराओ खालू का वदन भालू से मिलता है पहतो बाहरी बैठिया आप खना जाएगा खालू साब आलू की तरह घुशे जा रहे हैं मैं हिंदोस्तान गया मेरे खांदान में खालू बैठे हुए सरवता से छालिया काट रहे हैं मैंने खालो इस भुट्डे को खालू साब आपको शरम नहीं आए आप कैसे खालू निकलो जाके बाहर बैठो और तो में घुशे होगे हैं मुई वी सियार मुई सब हराम काम ठोड़ दो अल्ला के नाम पर कहरा हो और ना परिशानी और अल्ला के नाराज़गी में कभी चैन का हाथ भी नहीं नजर आएगा मुई नंगी फिल्में तसावीर तस्वीरों को घर में न रखो न तर फोटु खिचवाओ बिला ा जरो थोटु मत लगाओ अपने बाप डादाओं की Allah का फर्मानifa का नबी का फर्मान Васल Horse हमारे बाप डादा करोलो से बेहतर हैं चाहतों पीर मुश्य चीजिक की नोप पीर मुश्यिक तस्वीर भी-पीर भी श्ख्यून रखा प possibility न भी पीरों की तस्वीर मुच्य पेहरा हुदूर सलस्तों ने उस घर में रखा जिसमें तस्वीर थी परमाई नभी उस घर में रख तकेगा और रहमत के फरिष्टे भी नहीं आएंगे आज चोटे-चोटे बच्चे मैं औरतों से कहता हूं जो मेरी वास सुनने आती हैं अपने बच्चों को उस लिबास में ना को दरख से लगा लो अगर कोई और पहाड समंदर कर लो और दो तीन बाताओ रही तो एक दो मिनट शरही दारी रख लो शरही दारी क्या माने आए चालिस कदम से नजर आए बादे बेवकुफ कहते हैं दारी इतनी काफी है यह यह लाड़ कर्दन कट मोच है कि मक्षी के ब होगा एक मुठी अपनी मुठी हजाम की नहीं अपनी मुठी हजाम के बच्चे की नहीं एक मुठी दर एक मुठी दर डारी दार से इस हड़ी से दारी रखना फर्द है वाजिब है इसका मुदाना हराम है सफा नंबर 115 बैश्टी जेवर हिस्टा नंबर 11 मुदाना भी हराम कदराना भी हरा, एक मुठी सकंद, दे लोग किताब का हवाला दे रहा हूँ, महिश्टी देवर, सफा नंबर 115, जिल्मे नंबर 11, पैदामा टखने से उपर रखो, पैदामा लूंगी से, पुर्ते से चखना छुट जाएगा, तो अल्ला ताला की रहमत से महरून हो जाएगा बताओ, अल्ला ताला की रहमत लए़ा है तुम्हारा टखना, और तुम्हारे जाल जाएगा पीनती है। या लाट ताला की रहमत और करम, और मुष्व जादा कीनती है या लाट ताला की नबी की शफात, तुमाते हैं जो लंबी मुश्व र grieving लिलेगे। अपु सानु महर होने से पहले अपनी मोचों को जबा कर दो और जो लोग मुझें बारी बिल्कुल मुटाए हुई है मुच नहीं है मशीन से चला दें तो वह पचास विसन नंबर पाच चुके हैं दारी रखने बस दो हकुम हुआ ना बुखारी शरी में दारीयों को बढ़ाओ मुचों प्चाबरी सुना रहा हुँ तो अब पचास नंबर ओ ले लो बसा पर पंट पर पंट पर पंट पर प्ट पास बढ़ाओ अब दो तो मस्षर के काटने के सुन्नत अल्लह ने कल अधा फर्माया कि जब मस्षर काते तो हुदुर सलाब ने इनना लिल्लाह वाइना इलाज्व पच्वड़ के सब्सक्राइब और उनके सब्हकताइब हैश्य जान क्रास इस ब्सक्राइब ओर रे हमें काटप गया सब्सक्राइब का अधिया ष्ट के दिलंग चारो मोखे पर मचल इनालिल्हा वाइनाली राज और राज़ बहना सुन्नत है यह शुन्नत दिल्दा करो कि मुझे मचल मैंने नहीं रहा, बाद मैं अतन्भी हुई कि तुमको मच्छर ने काता, तुमने मेरी नभी की सुन्नत इन्ना लिल्ला की नहीं पढ़ी तो उस फिर कल फज़र में मैंने यहीं तक्रिद थी मच्छर के कातने के सिम्मत से असी रूχूमानी और किताबों की हवाले से अब कि उसकी बाद एक सुनने सुननो बशत्त कर दो बस तक्रिक खतन उपर ज़िये तो लाँ अउपर चखिए जब उपर सुनी और शखिए क्या कहिए और अच जाहत तो तकाफ़ पर रहे क्या पर लिए और लिफ्ट लुपर खड़े हो ये जब उठे अल्ला हुपर, फवारी मोटर पर जब तरहाई आ जाए अल्ला हुपर, इतना है उपर चाहने का तर्सीर, जहाद में समझने बादिया लिए जहाद शिकाफ पर राउचर हो रहा है, कुन्ना इजा ता इजना कब बरना, बाबा फर्माते हैं, जब हम उपर चाहते थे, लाह अवर कहते थे, नीचे उपर चाहते थे, सुलाहन अल्ला हुपर कहते थे, ये बखारी शरीप की सुन्मत है, बस आख कर सबस्वा खतन हो गया, आज बेट तो हो गई फोड़ी से, लेकिन क्या करें, अब कहीं तीन हफ्ते के बा करका हैं, बगी महरूम न जाए, बजिन मेयमनी जबान कहता हूं, जो खांता हम में आवे या रल्ला महरूम न जावे, ये मेयमनी जबान है, आग को क्या पता है, वह किसनी πता थे थे, मुशम ने कह थे, वह किसनी ने कहा दे कर ता है थे, बख भाई जितने फर्चेे मेरे बात बहने का लुक्त नहीं दौा करो अल्ला ताला जो कुछ इस पर्चे में लिखा है तू जानता है और हमारे दिनों की तमाम हाज़ते जानता है और हमारे दिनों की तमाम परिशानिया जानता है और हमारे जारी नालातियों को और बंदर्दितों भी तो जानता है ऐ खुदा हमारे जिस्मानी रूहानी तमाम बीमाजियों से आप बाख़र है और तमाम तकालीफ और परेशानियों से अल्ला हम सब की तमाम परेशानिया दूर फर्मा दे और सहत एक जिस्वानी भी देदे और वारे दम्या आखरत दोनों जहान अता सर्मा देप और यस फ्रमारा बेंटी और सहत आखत और आख्यत से आख को रखें लुफ दोनों जहान के मालक नों हम सब भुष दें जो अफरों जावणा अब नहीं हम्लारे कि बिलालमी जिनके पास दिनका वजू हो बेट सकते हो ते कामेशरी हो